मोटू और पतलू एक छोटे से गांव में रहते थे। ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे और हमेशा एक दूसरे के साथ बड़ी मस्ती करते थे। एक दिन उन्होंने गांव के पास एक जादुई वृक्ष के बारे में सुना। यह वृक्ष किसी के लिए चमत्कारी विषयों को पूरा करने का वादा करता था। मोटू और पतलू की रोचकता बढ़ गई और उन्होंने तय किया कि वे उस जादुई वृक्ष को खोजेंगे। वे एक सुबह उठकर अपने बेहद कारनामे स्वप्नों के साथ जादुई वृक्ष की तलाश में निकले। उन्होंने अपने सफर के लिए एक साथ मिलकर तैयारियां की और रास्ता निकाले। उनका सफर बहुत ही रोमांटिक और रहस्यमय था। वे जंगलों के माध्यम से चलते हुए एक चमकदार मित्र जादुई वृक्ष की ओर बढ़ रहे थे। वृक्ष की परिसर में पहुंचने पर वे एक अद्वितीय दुनिया की ओर कदम बढ़ा रहे थे। जंगल की गहराइयों में मोटू और पतलू ने अद्वितीय प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लिया। उन्हें लगा कि यहाँ की हर चीज जादुई है। उन्होंने बहुत से उत्कृष्ट पशु पक्षी और विचित्र पेड़ पौधों को देखा। अचानक एक जादुई पक्षी उनके पास आया। यह पक्षी बहुत ही सुंदर था और उसकी बोली मोहक थी। वह बोला, नमस्ते मोटू और पतलू, मैं हूँ मैजिका, जादुई पक्षी। तुम्हें यहाँ आने का कारण क्या है? मोटू और पतलू ने अपने उद्देश्य को बताया और वृक्ष की खोज में है। मैजिका ने कहा, तुम बहुत खुश नसीब हो कि तुम्हें यह जादुई वृक्ष मिला है। इसकी शक्ति से तुम अपनी मनोकामनाएं पूरी कर सकते हो। फिर मैजिका ने उन्हें वृक्ष के पास ले जाया और बताया, यह वृक्ष तुम्हें तीन विशेष विषयों की पूर्ति करने की शक्ति देता है। एक विशेष फल से तुम्हें आत्मा शक्ति मिलेगी जो तुम्हें मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य प्रदान करेगी। दूसरे फल से तुम्हें धन की प्राप्ति होगी जो तुम्हें आर्थिक समृद्धि देगी। और तीसरे फल से तुम्हें बुद्धि की वृद्धि होगी जो तुम्हें ज्ञान और बुद्धिमत्ता से भरपूर बनाएगी। मोटू और पतलू ने उत्साहित होकर वृक्ष के फलों को चुना और उन्हें खाया। उन्हें तुरंत ही विशेष शक्तियां मिलने लगी। मोटू ने भयानक भूख को देखकर मैजिका से कहा, अब हमें जल्दी से एक भरपूर भोजन की जरूरत है। मैजिका ने उन्हें एक जादुई जगह ले जाया जहां हर प्रकार के स्वादिष्ट भोजन उपलब्ध था। मोटू और पतलू ने वहां भूखे पेट को भरकर बहुत मजा किया। उनकी मनोबल बढ़ी और वे ने वृक्ष की ओर बढ़ते हुए विभिन्न जादुई प्रदानों को भी प्राप्त किए। वे अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए उन प्रदानों का उपयोग करने लगे। एक दिन जब वे वापस गांव लौट रहे थे, उन्होंने देखा कि गांव में बहुत सी बदलाव हो रही है।
उनके साथी गांव वाले ने उनसे पूछा, तुम दोनों कहाँ गए थे और इतने बदले कैसे? मोटू ने हंसते हुए कहा, हम एक जादुई वृक्ष की तलाश में गए थे और हमें वहां से मिले जादुई फलों ने हमारे जीवन को बहुत ही रुचिकर बना दिया है। गांव वाले बहुत हैरान थे और उन्होंने भी उस जादुई वृक्ष की ओर रुख किया। उन्होंने भी वही विशेष फलों का सेवन किया और उन्हें भी उसकी अद्वितीय शक्तियों का अनुभव हुआ। इसके बाद से गांव वाले भी उस जादुई वृक्ष का ख्याल रखने लगे और वह गांव हर प्रकार से समृद्धि और खुशियों से भरा हुआ दिखने लगा। इस कहानी से सीख मिलती है कि सहयोग, आत्मसमर्पण और विशेष गुणों का समझदारी से उपयोग करना हमें सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंचा सकता है। यह दिखाता है कि हमारी सोच और क्रियाएं हमारे जीवन को कैसे प्रभावित कर सकती हैं और कैसे हम अपनी मनोबल को बनाए रख सकते हैं।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.